आफ्टरनून एवरीबॉडी, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल प्राइम teams में। कल वुमेन्स बिग बैश में चार मैचेस हैं, दो का वीडियो ऑलरेडी चैनल पे अपलोडेड है, जिसने नहीं देखा है जाके देख लो। फर्स्ट टू मैचेस धमाकेदार होने वाले हैं और इस वीडियो में एडिलेड स्ट्राइकर की तरफ एक स्टार इंटरनेशनल बॉलर जो है टीम में वापसी कर रही है। आपकी टीम में अगर नहीं हुई स्ट्रेट अवे हार जाओगे। वीडियो स्टार्टिंग से लेकर एंड तक देखना कौन है वो बॉलर जो आपकी टीम में होना चाहिए और जो आज आने वाला है। पर्थ स्कॉचर है सामने, आ, लिल हैक पार्क पर्थ में ये मैच है, तो पर्थ यहाँ की होम टीम है। बहुत ही ज़बरदस्त रिकॉर्ड है पर्थ के इस वेन्यू पे खेलते हुए। तो कैसे एडिलेड स्ट्राइकर्स उनको टक्कर देगी इस सीज़न, आ, सारा ही डिटेल्ड एनालिसिस अपन डिस्कस करेंगे। तो आ, जो चैनल पे नया है वो चैनल सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन प्रेस करके रखो, हर मैचेस के आपको वीडियो नोटिफिकेशन आते रहेंगे जैसे ही एनालिसिस अपलोड होगा। प्लस Final Teams के लिए टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लो, comment सेक्शन डिस्क्रिप्शन में लिंक है, लिंक पे टैप करोगे प्राइम teams चैनल पे पहुंच जाओगे, जहां आपको T ten, women big bash, give away की इन्फॉर्मेशन, Dream11 Challengers की टीम। अच्छा, ये मैच आपको Dream11 Challengers पे खेलना है, अगर नहीं खेल रहे हो भाई साहब तो मत खेलो, ये मैच आपके बस का नहीं है। रीज़न अभी बता रहा हूँ, छः के छः प्योर ऑलराउंडर जिनके क्रेडिट बहुत हाई हैं, Dream11 पे कतई ले नहीं पाओगे और मन की टीम क्या आधे मन अधूरे मन की भी टीम नहीं बन रही है। तो अगर Dream11 Challengers पे खेल सकते हो ये मैच तो ही वीडियो एनालिसिस के थ्रू प्रोसीड करो, क्योंकि एनालिसिस में आपको उन प्लेयर्स के बारे में बताने वाला हूँ जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, और जब आप इंपॉर्टेंट प्लेयर्स ही नहीं ले पाओगे तो खेलने का कोई मतलब नहीं है। अभी से बता दे रहा हूँ, comment सेक्शन डिस्क्रिप्शन में लिंक है Dream11 Challengers ऐप का, डाउनलोड कर लो, बहुत काम आने वाला है। वुमेन्स बिग बैश में बहुत पैसा हम छाप रहे हैं, आओ चेकआउट कर सकते हो मेरे रिजल्ट्स। छः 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 हज़ार वाली लीग तीन तीन मेंबर में पॉइंट्स डिफरेंस देख लो, इतने पॉइंट्स डिफरेंस से तो हम वर्ल्ड कप में जीतते हैं। वुमेन्स बिग बैश के पीछे जाके ज़रा पॉइंट डिफरेंस देखोगे, सौ सौ पॉइंट का डिफरेंस आपको दिख जाएगा। ये हमारा अभी तक वुमेन्स बिग बैश में रिकॉर्ड रहा है। बड़ी बातें नहीं कर रहा हूँ, मन की टीम जहाँ बनती है ना तो खेलने में मज़ा अलग आता है। अच्छा, एडिलेड स्ट्राइकर्स ने चार मैचेस खेले इस सीज़न, दो जीती है, एक हारी है, एक नो रिजल्ट। सेम पर स्कॉचर्स का भी यही सिनेरियो रहा है, एक फिफ्थ पे है और एक थर्ड पे है, क्योंकि पाँच से छः टीमें पाँच पॉइंट्स के साथ अटकी पड़ी है। तो अब जो टूर्नामेंट है थोड़ी सी अब पिकअप पेस पकड़ेगा और teams आगे पीछे होना स्टार्ट होंगी। ठीक है, दोनों ही टीम मुझे तो बराबरी की लगती है, थोड़ी सी अभी मुझे एडिलेड स्ट्राइकर ज़रूर लगती है। जब प्लेइंग इलेवन डिस्कस करेंगे तो आपको भी पता चल जाएगा। डेट एंड टाइम तीस अक्टूबर ग्यारह बज के बीस मिनट पे ये मैच स्टार्ट होगा। Lilac Hill Park, Lilac Hill Park Perth में ये मैच है। आ, तो यहाँ के रिकॉर्ड क्या कहते हैं, चौदह मैचेस यहाँ हुए हैं। सेकंड जो बैटिंग करती है यानी चेस करने वाली टीम छः बार जीती है और बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम आठ बार। ऑन एन एवरेज जो यहाँ पे स्कोर बनता है वो एक सौ चौवालीस फर्स्ट इनिंग में, एक सौ इकतीस सेकंड इनिंग में बनता है। रिसेंट मैचेस इस वेन्यू में दो हज़ार उन्नीस में हुए थे। यहाँ देखो पर्थ ने यहाँ पे तबाही मचा कर रखी, जब जब बैटिंग करती है एक सौ पचास, एक सौ पैंसठ, यहाँ आओ एक सौ अस्सी, तो पर्थ जब जब यहाँ खेलती है ना भाई गर्दा उखाड़ देती है। पर्थ के पास कौन, Sophie Devine, Chamari Athapaththu, Beth Mooney, सारी की सारी बड़ी हिटर्स। ठीक, तो यह है रिसेंट मैचेस। अच्छा बैटिंग ग्राउंड है, छोटा ग्राउंड है, रन्स यहाँ पे एक्सपेक्ट कर सकते हो पिंच हिटर से, चाहे वो ताहिला मगरात हो, चाहे वो डैने वैन नीकर्क हो, चाहे वो सोफी डिवाइन हो, बहुत बढ़िया बढ़िया प्लेयर्स हैं। आगे चलते हैं, teams देखते हैं।
एडिलेड स्ट्राइकर्स क्योंकि अवे टीम है, सिर्फ एक मैच खेला है और हार गई थी, 2017 में खेला था वो भी। पर्थ स्कॉचर्स का क्योंकि ये होम ग्राउंड है, उन्होंने ज़्यादा मैचेस खेले, तेरह मैचेस खेले, नौ जीती है, सिर्फ चार हारी है। ठीक, कौन सा बैट्समैन है जो इस वेन्यू पे अच्छा करता है? सबसे बेहतरीन बैट्समैन इस वेन्यू पे आपको दिखेगा ही नहीं, क्योंकि उतने मैचेस खेले ही नहीं है। जो पर्थ की टीम में प्लेयर्स थे वो भी अब इधर उधर हो चुके हैं, तो उतना खास रिकॉर्ड आपको दिखेगा नहीं किसी का। ठीक, बॉलिंग से भी पाँच पाँच विकेट लिए हैं बेट्स ने, पाँच टेनेले पिस्चल ने और पाँच हीदर ग्राहम ने। तो ये वेन्यू का था। वेन्यू पे अपन को उतना डेटा नहीं मिला, हेड टू हेड में ढूंढने की कोशिश करेंगे। हेड टू हेड के रिकॉर्ड में आपको बताता हूँ, पहले प्लेइंग इलेवन डिस्कस कर लेते हैं। वो स्टार प्लेयर जिसकी हम बात कर रहे हैं वो आएगी, तो वो है कौन भाई? नाम है उसका Australian international Megan Schutt. Megan Schutt जो हैं आएंगी, किसकी जगह आएंगी वो मैं आपको आगे बताता हूँ। आगे चलते हुए अभी के लिए जो प्लेइंग इलेवन है यह है कि लॉरा वोल्डार्ट और डैनोवन नीकर्क ओपन कर रही हैं और दोनों के दोनों बढ़िया फॉर्म में हैं। ये चीज़ लास्ट मैच में चौबीस रन डैनोवन नीकर्क ने बनाए थे, चौवन बनाए थे लॉरा वोल्डार्ट ने और अपनी टीम को जिता दिया था। फिर आती हैं Bridget Patterson, then Tahlia McGrath, Katie Mack, Tegan McLaughlin इनकी wicket keeper, Madeleine Penna, Amanda Jade Wellington और आ गई हैं मेगन शूट। ठीक है, ऑस्ट्रेलिया के लिए खेलती हैं, बहुत वेटरन प्लेयर हैं, जो जानता है इनकी स्विंग सीम से वाकिफ़ है वो कभी इनको छोड़ेगा नहीं अपनी टीम में। मेगन शूट है, फिर सारा कोइते हैं और डार्सी ब्राउन। मेगन शूट आई हैं जैमा बाजबी की जगह, बाजबी को हमने बेंच पे बिठा दिया है, ये रही ट्वेल्थ नंबर पे। इतने दिनों से खेल रही थी बाजबी मेगन शूट की अनअवेलेबिलिटी में, अब आ गई हैं तो अपनी जगह ले लेंगी। इंपॉर्टेंट प्लेयर्स कौन है? लॉरा वोल्डार्ट किसी भी दिन जिस भी टीम में हो अपनी टीम में रखना, बहुत क्लास प्लेयर है। ठीक है, साउथ अफ्रीकन इंटरनेशनल, ये दोनों साउथ अफ्रीकन मिलकर ओपन करते हैं और कमाल का स्टार्ट देते हैं अपनी टीम को, दोनों हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। देन हमारे लिए ताहिला मगरात बैटिंग बॉलिंग दोनों से कंट्रीब्यूट करके दे रही हैं, प्लस कैप्टन है अपनी टीम की। ये तीन टॉप पाँच से। फिर आते हैं अपन सीधा बॉलिंग सेक्शन पे। ठीक है, उसके बाद बैटिंग उनकी उतनी खास बचती नहीं है। ब्रिजेट पैटरसन है, आ, कैटी मेक है, टेगन मैकलफ्रीन है और मेडलाइन पेना है, ये सारे आपके ग्रैंड लीग के पिक्स हैं। ठीक, मैं सीधा आता हूँ बॉलिंग सेक्शन पे। मेरे लिए जो इंपॉर्टेंट है सबसे पहले मेगन शूट, दूसरी मेरी सारा कोयते, लीडिंग विकेट टेकर है अभी सारा कोयते डब्ल्यू बी बी एल के टूर्नामेंट में। तो ये दो बॉलर्स मैं ले रहा हूँ, प्लस जो तीन बैटर्स मैंने आपको ऊपर से बताया जिसमें से एक ऑलराउंडर है। ठीक, आ, ये चीज़ तो हमारे कितने पांच प्लेयर हो गए एडिलेड की तरफ से। पहले बॉल डाली तो छठा प्लेयर भी मेरा एडिलेड की तरफ से आएगा, वो डार्सी ब्राउन या फिर अमांडा जेड वेलिंगटन में से कोई एक होगा। आगे चलते हैं पर्थ स्कॉचर्स की प्लेइंग इलेवन की तरफ। Sophie Devine Beth Mooney open कर रही हैं, वन डाउन आ रही है चमारी अट्टापट्टू, देन मरीजाने कैप और हीदर ग्राम। टॉप पाँच इनका भी लाजवाब है, बहुत कड़क है। एक सौ एक बना के आ रही है सोफी डिवाइन, पैंसठ बनाए थे मूनी ने। अट्टापट्टू की उतनी बैटिंग आ नहीं पाती क्योंकि ऊपर से ही दोनों तबाही कर रहे हैं। मरीजाने कैप एक विकेट हर मैच में लेके जाती है, प्लस अगर जल्दी विकेट गिरते हैं तो बैटिंग से वो स्कोर कर देती है। हीदर ग्राहम दो तीन ओवर बॉल डाल रही है, हर मैच में विकेट ये ले रही हैं, एक विकेट दो विकेट एक विकेट। रिसेंटली आप उनके विकेट्स चेक कर सकते हो। ठीक, ये चीज़ important. Marizanne Kapp any given time और डेट, चमारी अट्टापट्टू, बेथ मूनी और सोफी डिवाइन।
टॉप चार के चार में लूँगा। ऑलराउंडर सेक्शन में आपके पास क्लोई पिपैरो है, मथिल्डा का कल है, अलाना किंग जो भाई क्या लेग स्पिन डाल रही है, चार विकेट, एक विकेट, दो विकेट, एक विकेट, दो विकेट। सारा कोइते के पीछे या फिर ऊपर हैं, ये दोनों आसपास ही हैं हाईएस्ट विकेट टेकर की सूची में, ठीक। लिली मिल्स एक ऑफ स्पिनर, लास्ट मैच में एक विकेट, उससे पहले तीन तीन और एक विकेट। लीजा ग्रिफ्थ को लास्ट मैच में चांस दिया था, किसकी जगह लाए थे? समांथा बेट्स की जगह, जो उतना अच्छा बॉल नहीं डाल रही थी। इनको लास्ट मैच में लाए गए, दो विकेट डायरेक्ट आते हुए इन्होंने ले लिए। टेनेले पिस्टल को विकेट नहीं मिल रहे हैं, लेकिन हाँ बॉल ये भी अच्छा डाल रही है, ये चीज़ है इंपॉर्टेंट। टॉप चार जो मैंने आपको बताया, मूनी, डिवाइन, अटापट्टू, कैप। फिर आते हैं बॉलिंग सेक्शन पे, मैं हीदर ग्राहम भी लेने वाला हूँ अगर फर्स्ट बॉल डालेंगी तो, और मैं अलाना किंग लूँगा, ये पांच प्लेयर्स। और जो मेरा छठा प्लेयर है वो लीसा ग्रिफ्थ हो सकता है अगर पर्थ स्कॉचर्स पहले बॉल डालती है तो, ठीक। ये चीज़ दोनों ही टीम की प्लेइंग इलेवन हो गई। कुछ हेड टू हेड रिकॉर्ड मैं आपको दिखाता हूँ, चौक जाओगे। हेड टू हेड में पर्थ स्कॉचर्स आपको कितनी स्ट्रॉन्ग दिख रही है, देखो आपके पास सोफी डिवाइन है, बेथ मूनी है, आपके पास चमारी अटापट्टू है, लेकिन हेड टू हेड में टोटल बारह मैचेस हुए हैं, उन बारह में से आठ मैचेस जीती है एडिलेड स्ट्राइकर्स और सिर्फ चार जीत पाई है पर्थ स्कॉचर्स। अब पर्थ स्कॉचर्स उसमें भी है, जो चार जीते हैं उसमें से तीन बार चेस करते हुए जीते, तो पर्थ स्कॉचर्स को अगर जीतना है तो एडिलेड के सामने चेस करना पड़ेगा, ये चीज़। मैचेस की समरी अगर मैं आपको बताऊं 2020 और 2019 की, तो यहाँ देखो अमांडा जेड वेलिंगटन जो एक लेग स्पिनर है, लेकिन यहाँ पे रन बनाए 48, ठीक है, एक विकेट मिला। यहाँ से बेथ मूनी, सोफी डिवाइन के रन, ग्लेन का विकेट। नीचे आओ 2020 का ही दूसरा मैच, बेथ मूनी, यहाँ पे ये रेन कर्टेल्ड मैच था तो उतना कुछ खास परफॉर्मेंस है नहीं। यहाँ चलते हैं, यहाँ पे डिवाइन के फिर से रन है, ताहिला के रन है, मेगन शूट के दो विकेट, डिवाइन के दो विकेट। नीचे आओ, सोफी डिवाइन का फिर से रन है, सोफी डिवाइन का विकेट, और यहाँ से टेनेले पिस्टल का विकेट, ठीक। तो ये तो तीन चार मैचेस की समरी अगर मैं ओवरऑल आपको बताने जाऊँ तो ओवरऑल देखो सबसे बेहतरीन बैट्समैन बेथ मूनी निकल के आ रही हैं। कितने का एवरेज है भाई? पैंतालीस का एवरेज। तीन मैचेस खेले हैं एडिलेड स्ट्राइकर्स के अगेंस्ट और तीनों मैचेस में ऑलमोस्ट चालीस क्रॉस किया है इन्होंने। दूसरी जो बैटर निकल के आ रही हैं वो निकल के आ रही हैं हमारे पास यहाँ से सोफी डिवाइन। दो मैचेस खेले हैं एडिलेड स्ट्राइकर्स के अगेंस्ट, सत्तावन रन बनाए हैं। तीसरी है ब्रिजेट पैटरसन, आपकी ग्रैंड लीग के पिक हो सकती है। तो ये तीन ही बैटर है जो हेड टू हेड में अच्छा करें, बेथ मूनी, सोफी डिवाइन और ब्रिजेट पैटरसन, ठीक। बॉलिंग से हाईएस्ट विकेट टेकर है हेड टू हेड में बारह विकेट के साथ सारा कोइते। यहाँ से छः विकेट ले चुकी है ताइला मगरात, पाँच ले चुकी है अमांडा जेड वेलिंगटन, छः ले चुकी है अलाना किंग। तो ये चार बॉलर और वो तीन बैटर जो हेड टू हेड में अच्छा कर रहे हैं। कुछ बैटल्स हैं, देख लोगे तो आपके काम आ जाएगी, जैसे कि हीदर ग्राहम ने तीन बार टेगन मैकफिन को आउट कर रखा है, यहाँ पे दो बार अलाना किंग ने ताहिला मगरात को आउट कर रखा है, दो बार काप ने आउट कर रखा है और दो बार टेनिले पिस्टल ने आउट करके रखा है, ठीक है। तो ताहिला के लिए स्कोर करना मुश्किल होगा पर्थ स्कॉचर्स के अगेंस्ट। आगे चलते हैं, पर्थ स्कॉचर्स की देखते हैं कुछ। तो मेगन शूट ने तीन बार पिपारो को आउट करके रखा है, ये बैटल। डेनावेन नीकक दो बार चमारी अटापट्टू को आउट कर चुकी हैं, मेगन शूट दो बार सोफी डिवाइन को आउट, तीन बार सोफी डिवाइन को आउट कर चुकी हैं। मेगन शूट कितनी इंपॉर्टेंट है यहीं से आपको बैटल से ही पता चल जाता है, ठीक। सारे रिकॉर्ड देख लिए। Dream11 Team क्या बन रही है, देखो Dream11 Team तो बनी नहीं रही है, साफ बात मैं आपको बता देता हूँ। क्रेडिट यहाँ पे मेरे पास जीरो बचे हैं, और टीम भी भाई पता नहीं क्या ही बना है, ये मैं बनाना नहीं चाहता था, ये तो क्रेडिट की वजह से अपने आप बनती गई, ठीक है। लेना कौन कौन था मेरे को? Sophie Devine, Marizanne Kapp, Chamari Athapaththu, Beth Mooney और अलाना किंग। मानता हूँ ये सब मुझे लेने थे। यहाँ से मुझे लॉरा वोल्डाट लेना था, ताहिला मगरात लेना था, सारा कोइते लेना था, ब्राउन की जगह मेगन शूट लेना था, यहाँ से मुझे डैना वैन नीकर्क लेना था, मथाइल्डा कार्मिचल की जगह मुझे हीदर ग्राहम लेना था। एक तो क्रेडिट नहीं तो ऊपर से मुझे एक Dream11 का कॉम्बिनेशन भी अलाउ नहीं करता, लेकिन 11 Challengers ये सारी लग्जरी आपको दे देता है। क्या किया मैंने, बेथ मूनी लिया, चमारी लिया, Sophie Devine, Marizanne Kapp, Heather Graham, Liza Griffith. पहले अगर फर्स्ट स्कॉचर बॉल डाली है तब का ये कॉम्बिनेशन है, ठीक है। इधर से डैने वैन नीकर्क लेना था आ गई, ताहिला लेना था आ गई, लॉरा लेना था आ गई, मेगन शूट आ गई, सारा कोई आ गई। एकदम मन चाहिए टीम बनी है भाई। इससे आप मुझे बोलोगे घर के पैसे घर बेच दे और लगा दे भाई, लगा दूंगा, इतना कॉन्फिडेंस है मुझे अपनी इस टीम पे, ठीक है। फर्स्ट स्कॉचर्स पहले बॉल डाले तब का ये कॉम्बिनेशन है, पता चले तुम सच में घर बेच के पैसे लगा दो, ऐसा नहीं होता। सेंसिबली खेलो फैंटेसी में, सेंसिबली इन्वेस्ट करो, कम इन्वेस्ट करो लेकिन प्रॉफिट में रहो हमेशा, ये होता है फैंटेसी का मतलब, ठीक है। और इन्जॉय करने के लिए खेलो मोर ओवर। तो captaincy vice captaincy Sophie Devine obviously captain रहेंगी हमारी, बैटिंग बॉलिंग दोनों से पॉइंट्स हमें देंगी। वाइस कैप्टनसी में मैं थोड़ा सा रिस्क ले सकता हूँ कि मैं डैने वैन नीकर्क की तरफ जाऊँ, क्योंकि ताहिला को बहुत बार आउट कर चुकी है। आ, कौन, यहाँ से हमने मरीजन कैप की बात करी थी, इधर ग्राहम की बात करी थी, तो ये हो सकता है कि ताहिला को स्कोर करने में दिक्कत हो, तो मेरी वाइस कैप्टनसी जो है डैने वैन नीकर्क की तरफ जा सकती है। और इधर से देखोगे तो इन्हीं की डैने वैन नीकर्क का जो नीकर्क के जो हस्बैंड है मैरिजन कैप, वो इनको बॉल डालेंगे पावर प्ले में, तो इन्होंने आपस में बहुत बॉलें खेली होंगी, तो हो सकता है कि आउट ना हो और डैने वैन नीकर्क अच्छा स्कोर कर जाए, हमारी अच्छी वाइस कैप्टनसी चॉइस बन जाएंगी। और यहाँ पे Sophie Devine righty, Marizanne Kapp righty और अट्टा पट्टू और मूनी लेफ्टी। तो यहाँ ये हमारी फिल्म अटक अटक रही है कि डैने वैन नीकर्क जो है लेग स्पिनर है तो लेफ्टी के सामने बॉल ना डाले, इस वजह से अभी सेफ गया हूँ, ताहिला को दी है, देखते हैं फिर क्या होता है, ठीक। Final Teams आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी, 11 Challengers पे ही खेलना है मैच, वरना भाई बहुत मुश्किलों में पड़ जाओगे। मैं मिलूंगा आपके साथ Final Teams सीधा टेलीग्राम चैनल पे, तब तक के लिए bye bye, take care, have a good day.